नमस्ते, आज मैं Street style chowmein की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको मैंने दो तरह से बनाया, बहुत ही यमी और जल्दी बन जाता है। इसके लिए आप एक पॉट या पैन ले लें, उसमें पानी को इस तरह से उबाल लें, उसमें नमक डाल दें एक चम्मच के करीब और उसमें हम ऑयल डाल देंगे। रिफाइन ऑयल मैंने यूज किया। इस तरह से हम चाउमीन को डालकर अच्छे से हम उबाल लेंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से ये उबल जाना चाहिए। ध्यान रखें ज़्यादा ओवर कुक ना करिए, स्टिकी हो जाएगा, फिर बिल्कुल अच्छी बन के रेडी नहीं होगी। इस तरह से हम इसे स्टेनर में डाल देंगे, इसे फैला देंगे और इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे ताकि ये स्टिकी ना हो, एक दूसरे से चिपके ना। और हमेशा ध्यान रखें ओवर कुक ना करें, तो काफ़ी ध्यान से इसे बनाएं। इस तरह से हम अनियन को बारीक इस तरह से पतला पतला लंबा कट कर लेंगे। इस तरह से मैंने एक पटैटो यूज किया, अगर आपको ना पसंद हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे हम इस तरह से छोटे छोटे कट लगाए। इधर मैंने प्याज इस तरह से कट कर लिया था, मैंने गाजर, बीन्स, शिमला मिर्च, मेरे पास कॉर्न थे, मटर थे, तो मैंने सब ले लिया है। अगर कोई सब्जी ना पसंद हो तो इसे, इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। इधर हम मैंने रिफाइंड तेल यूज किया है, उसमें मैंने हरी मिर्च, लहसुन, अदरक और प्याज, इन सबको हम थोड़ी देर अच्छे से हम सौटे कर लेंगे, हल्का सा इसे रोस्ट कर लेंगे हम। इसमें आप जो भी सब्जियां ऐड करना चाहते हैं, पत्ता गोभी या फिर गोभी आप ऐड कर सकते हैं। अब देखिए जो हमने बारीक कट करके आलू रखे थे उसे हम डाल देंगे, इसे भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। ये बिल्कुल Street style chowmein बहुत ही अच्छी है, काफ़ी डिलीशियस बनकर रेडी होती है, बिल्कुल मार-, मार्केट जैसी। और इसमें हम शिमला मिर्च, बीन्स, गाजर, मटर, कॉर्न, इन सब चीज़ों को हम डालकर अच्छे से हमें तेज आंच पे ही इसे आप रोस्ट कीजिएगा ताकि इसकी क्रंच बनी रहे, बिल्कुल बाहर जैसी फिर लगेगी खाने में। फिर इसमें नमक स्वाद के अनुसार डाल दीजिए, इसे कंटिन्यू चलाइएगा और इसे हम ओवर कुक नहीं करेंगे, हल्का सा इसमें क्रंच रहना चाहिए, तो बिल्कुल इस चीज़ का ध्यान रखें। अब इसमें हम जो चाउमीन उबाल के रखे तो वो इसमें ऐड कर देंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से इसमें से मैं हाफ चाउमीन निकाल कर मैं इसे सादा रखूंगी और हाफ में हम सॉस वगैरह ऐड करेंगे, क्योंकि मेरे बच्चों को नहीं पसंद है तो मैंने हाफ को सादा रखा है। आप उस तरह से भी खा सकते हो, बहुत ही यमी लगता है। अब इसमें हम सोया सॉस, विनीगर एक चम्मच और इसमें अपने अकॉर्डिंग ही टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने टमाटो चिली सॉस मैंने ऐड किया है, थोड़ा सा मैंने इसमें चिली सॉस भी डाला है। अब इन सबको हम इस तरह से कंटिन्यू चला लेंगे। देखिए हमारी ये चाउमीन बनकर रेडी हो चुकी है, बिल्कुल Street style chowmein बन गई है। आप भी खाएं, अभी बारिश का मौसम है, बहुत ही मज़ा आता है, तो इस तरह से खाएं और फैमिली को खिलाएं। देखिए इस तरह से मैंने बच्चों के लिए इस तरह से निकाल लिया है। अब मन करे तो इसमें आप ऐड करके ऊपर से भी सॉस खा सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़।